दोस्तों नमस्कार। आइए इस वीडियो में हम लोग जो तीन तरह का ट्यूबलाइट बनाते हैं उसके बारे में बताते हैं। देखिए, ये हमारा चार फुट का ट्यूबलाइट हो गया बीस वाट में, ये दो फुट का ट्यूबलाइट हम लोग बनाते हैं दस वाट में, और ये एक फुट का ट्यूबलाइट हम लोग बनाते हैं पाँच वाट में। और इन सभी की पैकेजिंग जो हम लोग करते हैं वो काफ़ी स्लिक पैकिंग है। आप देखिए, एक वो जो चिपकने वाला जो ये आता है, फिल्म आता है, पन्नी आता है, जिसको हीट सिंक से हीट करके चिपका दिया जाता है, उसी पन्नी से हम लोग इसको पैक करते हैं। ये रोल की शक्ल में आता है, बस रोल लगा दिया, दोनों तरफ सील कर दिया और गन से इसको, हीट गन जो आता है वो गर्म हवा वाला, उससे इसको फिनिशिंग ले आए, ये चिपका दिया जाता है। तो इस तरह से हम लोग इसकी पैकिंग करते हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि ये जो कार्टून का डब्बा का एक तो उसका कॉस्ट बचता है, उसके कॉस्ट और इसके कॉस्ट में बहुत डिफरेंस है, और दूसरा कि जगह ये बहुत कम लेता है। मतलब वहाँ पे जो कार्टून की पैकिंग करते हैं वो ज़्यादा जगह लेता है, और इसकी फ़िटिंग हम लोग इस तरह से अलग से देते हैं। और इस फिटिंग में हम लोग देते क्या क्या है उसको गौर से देखिए आप। इसमें क्लैंप तो हम लोग देते ही हैं, स्क्रू भी देते हैं, और ये दो प्लास्टिक का जो ये आता है जो छेद करके दीवार में लगाया जाता है कसने के लिए, इसकी एक पैकिंग बना देते हैं और इसको अलग से हम लोग मास्टर पैक में डाल देते हैं। इस प्रकार से हम लोग इसकी पैकिंग करते हैं। आइए इसके रॉ मटेरियल को देखते हैं। इसका जो एलईडी स्ट्रिप है वो हम लोग का, आपको जैसे जानकारी होगा, हम लोग जो भी एलईडी यूज़ करते हैं वो एडिसन का यूज़ करते हैं। ये सब एडिसन का एलईडी है। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, लाइफ काफ़ी अच्छा होता है। ये सब एडिसन का है। ये चार फुट का जो स्ट्रिप है अंदर में यही लगा होता है ट्रैक में, इस ट्रैक में लगाया जाता है। और ये जो हम लोग सर्किट यूज़ करते हैं ड्राइवर, ये काफ़ी हेवी ड्राइवर होता है। तीनों में जो हम लोग ड्राइवर यूज़ करते हैं, ये चार फुट वाले का ड्राइवर है और ये दो फुट का ड्राइवर है, वायर के साथ कनेक्टेड है, और ये अलग से दो वायर लगता है, और ये जो है एक फुट वाले का ड्राइवर है। तीनों में आप देख सकते हैं ड्राइवर कॉमन हम लोग लगाते हैं। और मार्केट में लोग क्या करते हैं, इन जनरल रेट में कम करने के लिए ये लोग जो यूज़ करते हैं, ये छोटी सी एक ड्राइवर लगा देते हैं। अब आप देखिए कहाँ ये ड्राइवर और कहाँ ये है, दोनों में क्या डिफरेंस है। इसमें क्या है, कुछ नहीं है, एक ट्रांसफार्मर है, दो कंडेंसर दे दिया। इसके अलावा इसके अंदर कुछ सर्किट नाम का कोई चीज़ नहीं है, एक सिंगल आईसी पे ये चल रहा है। और इसमें देखिए कितना सारा कंपोनेंट्स है। कॉस्ट असल में ऐसे ही बढ़ता है किसी भी चीज़ का। अगर क्वालिटी पे आप जाएंगे, अगर आपको ब्रांड इस्टेब्लिश करना है तो आपको क्वालिटी में जाना होगा। अगर आपको ब्रांड से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ माल बेचने से मतलब है, रिजेक्शन भी वैसे ही आएगा। अब बताइए कहाँ ये ड्राइवर, इससे भी ट्यूबलाइट इतना ही ग्लो करेगा।
इतना ही रोशनी इससे भी आएगा जितना इससे आएगा। फ़र्क क्या है, इससे लाइफ आएगा, क्वालिटी आएगा, ब्रांड इमेज डेवलप होगा। इससे वो कुछ नहीं आएगा। ये आपका जो भी नाम है वो ख़राब करने का काम करेगा। रेट तो आप कम में दे देंगे, अंदर से देखिएगा निकलेगा इसी टाइप का ड्राइवर निकलेगा। अधिकतर ब्रांडेड लोग भी कंपटीशन करने के लिए यहाँ पे कॉस्ट कटिंग करते हैं। अब ये ड्राइवर देखिए मोटा मोटी फोर्टी फाइव रुपीज़ में आता है एक ड्राइवर, और इस ड्राइवर का कॉस्ट सिर्फ दस रुपया है। अब थर्टी फाइव रुपीज़ अगर आदमी यहाँ सेव कर रहा है तो वो आदमी फिर एलईडी के पट्टी में भी पैसा बचाएगा। अब ये एडिसन का एलईडी में पट्टी लगाइए तो ये काफ़ी कॉस्टली है, और वही इससे घटिया तीन चार क्वालिटी का एलईडी आता है, उसमें भी कॉस्ट कटिंग हो सकता है। फिर वो आदमी वायर में भी कॉस्ट कटिंग करेगा, हम इतना मोटा वायर देते हैं तो हर एक चीज़ में फिर वो आदमी कॉस्ट कटिंग करेगा, और इस तरह से वो प्रोडक्ट को काफ़ी कम रेट में तैयार करके मार्केट में कंपटीशन करेगा। अपना तो नाम ख़राब करेगा ही, आपका भी नाम ख़राब होगा। हमेशा याद रखिए, क्वालिटी के साथ कभी समझौता मत कीजिए। दो चीज़ के साथ कभी समझौता मत कीजिए। एक, गवर्नमेंट के टैक्स के साथ कभी भी समझौता मत कीजिए। सरकार को पूरा टैक्स दे के सामान खरीदिए, सरकार को पूरा टैक्स दे के ही सामान बेचिए। और दूसरा, क्वालिटी के साथ कभी समझौता मत कीजिए। आप थोड़ा सा कम मार्जिन पे काम कर लीजिए, ज़्यादा अच्छा, लेकिन अगर ये दो चीज़ के आप समझौता नहीं करेंगे, आपका बिजनेस में ग्रोथ हमेशा बढ़ते चला जाएगा। आपको लगेगा कि पीस पे मार्जिन कम आया, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो आपको काफ़ी मुनाफा दे के जाएगा। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, अधिक से अधिक लोगों को बिजनेस से जोड़ने का कोशिश कीजिए। ये कभी भी दिमाग में मत रखिएगा कि ज़्यादा लोग आएंगे तो ज़्यादा कंपटीशन होगा, ऐसा कुछ नहीं है। कंपटीशन कभी वैसा नहीं होता है। अगर जो आदमी क्वालिटी में काम करेंगे वो ऑलवेज कंपटीशन में सबसे आगे रहेंगे। देखिए, अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिजनेस में आएंगे तो हो सकता है कि कुछ लोग इसकी कैबिनेट बनाने के चले आएँ, कुछ लोग एलईडी स्ट्रिप बनाएंगे, कुछ लोग ड्राइवर बनाएंगे, कुछ लोग वायर बनाएंगे। तो इस तरह से बिजनेस में एक्सपेंशन होगा बिजनेस का। जब ज़्यादा लोग आएंगे, ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा, तो इससे ग्रोथ आएगा। तो ऑलवेज़ याद रखिए, बिजनेस फर्स्ट और नेशन फर्स्ट। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।